नमस्कार दोस्तों, कंट्रोल सिस्टम लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने step response of first order systems find out किया था और जो स्टेप रिस्पॉन्स था उसका ग्राफ कुछ ऐसा हमें बनाया था। और यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल सेम ग्राफ हमने बना रखा है, लेकिन आपने देखा कि स्टेप रिस्पॉन्स में जो फाइनल वैल्यू है वो वन होने चाहिए, लेकिन ये जो ग्राफ मैंने बनाया है इसमें जो आपकी आउटपुट रिस्पॉन्स कर्व है वो वन को अप्रोच नहीं करती, उससे थोड़ी सी कम है। तो ये दोस्तों रीज़न क्या है आपको ये पता होना चाहिए कि जो First Order System था इसमें आपके रजिस्टिव एलिमेंट्स भी हैं और कैपेसिटिव एलिमेंट्स भी हैं। रजिस्टिव कैपेसिटिव एलिमेंट्स आपके आइडियल एलिमेंट्स नहीं हैं, उसकी वजह से डेफिनेटली कुछ लॉसेज होते हैं या सिस्टम में कुछ एरर आ सकता है। उस एरर की वजह से ही हमारी जो आउटपुट रिस्पॉन्स कर्व है वो एग्जैक्टली वन पे लाई नहीं करती, यकीनन सिस्टम में कुछ ना कुछ एरर जरूर रहता है। तो दोस्तों ये आपका सी ऑफ टी यानी कंट्रोल्ड आउटपुट एक्सिस है और यहाँ पे आपका टाइम एक्सिस है। अब स्टेप रिस्पॉन्स स्पेसिफिकेशंस कई बार आपके एग्जाम्स में पूछी जाती है, उसमें सबसे पहला जो पैरामीटर है वो है हमारा Rise Time. Rise Time का क्या मतलब है दोस्तों, जो हमारा First Order System है उस First Order System में हमारी जो फाइनल आउटपुट है वो हमारी वन आनी चाहिए, जो हमारा स्टडी स्टेट्स में चला जाएगा इन केस अगर एरर नहीं है। तो दोस्तों Rise Time को हम इस तरीके से एक्सप्लेन करते हैं कि जो आपका आउटपुट है, आउटपुट आपका ten percent of steady state से लेके, यानी इस ten percent of steady states, steady states में वन होना चाहिए, वन का टेन परसेंट आपका पॉइंट वन होगा, और टेन परसेंट से ninety percent of your steady states output, यानी यहां तक, यानी आपकी जो आउटपुट रिस्पॉन्स कर्व है या जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स है ten percent of steady state से लेके ninety percent of steady states के बीच में जितना टाइम है उस टाइम को दोस्तों हम कहते हैं Rise Time. ओके, तो Rise Time की डेफिनेशन यही होगी, it is the time taken by the control system, uh, from ninety percent of, uh, ten percent of steady states output to the ninety percent of steady states output, यानी टेन परसेंट टू नाइन्टी परसेंट। हमारा जो स्टडी स्टेट आउटपुट है डेफिनेटली वो हमारा वन आना चाहिए। तो इसका मतलब ये होगा कि वो टाइम जब हमारा टेन परसेंट ऑफ वन यानी पॉइंट वन आपकी वैल्यू आ चुकी है, इस टाइम से लेके पॉइंट नाइन जब आपको वैल्यू मिलेगी उस टाइम के बीच जितना भी टाइम होगा उसको हम Rise Time कहेंगे। तो Rise Time का मोटा-मोटा मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर हमारा Rise Time बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब क्या होगा, Rise Time ज़्यादा है तो डेफिनेटली टेन परसेंट से नाइन्टी परसेंट रिस्पॉन्स पहुंचने में बहुत टाइम लगेगा। अगर उसको बहुत टाइम लगेगा तो डेफिनेटली वो स्टडी स्टेट्स में बहुत लेट से पहुंचेगा। इसका मतलब जो हमारा सिस्टम है वो काफ़ी स्लो होगा।
और अगर आपका Rise Time बहुत कम होगा, इसका मतलब 10% से 90% तक पहुंचने के लिए बहुत ही कम टाइम यूज होगा, और उस बहुत कम टाइम में हमारा जो आउटपुट रिस्पॉन्स 90% पे पहुंच चुका है, यानी system का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी फास्ट है। तो Rise Time पता लगा के आप system की स्पीड पे कमेंट कर सकते हो कि उसकी स्पीड ज़्यादा है या उसकी स्पीड कम है। तो ये है आपका दोस्तों Rise Time. सेकंड है आपका Delay Time. Delay Time को सिंपली रिप्रेजेंट किया जाता है कि ये वो टाइम है स्टार्टिंग से लेके इस पॉइंट से लेके जीरो सेकेंड से लेके वो टाइम जब आपका system का आउटपुट रिस्पॉन्स 50% ऑफ स्टडी स्टेट्स तक पहुंच जाए। स्टडी स्टेट्स आपका 1 था, इसका 50% दोस्तों मान लीजिए आपका यहाँ पे है 0.5, और ये 50% आपको मान लीजिए इस टाइम पे अवेलेबल है, इस टाइम पे। तो इसका मतलब ये हुआ कि 0 सेकेंड से वो टाइम जब आपने 50% ऑफ स्टडी स्टेट रिस्पॉन्स हासिल कर लिया है उसको हम कहते हैं Delay Time. ये होगा हमारा Delay Time. तो Delay Time भी इनडायरेक्टली हमारा क्या बताएगा, 50% of steady state output, right. Delay Time हमारा बताता है कि हमारा system स्लगिश है या नहीं। स्लगिश का मतलब है system सुस्त है या नहीं, या इनडायरेक्टली आप कह सकते हो Delay Time जितना कम होगा, Delay Time अगर कम होगा तो system की स्लगिशनेस बहुत कम होगी, यानी system आपका डेफिनेटली फास्ट होगा। और अगर system का Delay Time बहुत ज़्यादा है तो डेफिनेटली आपका system काफ़ी स्लो होगा। तो ये है दोस्तों आपका Delay Time. थर्ड जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है उसको कहते हैं Settling Time. Settling Time का मतलब ये है दोस्तों, इस कंप्लीट रिस्पॉन्स में आपने देखा कि यहाँ इस पॉइंट से और लगभग इस पॉइंट तक आपकी आउटपुट लगातार चेंज होती जा रही है, और जिस टाइम पीरियड में आपकी आउटपुट लगातार चेंज होती हो उस टाइम को कहते हैं ट्रांजिएंट टाइम। यानी कोई भी आपका जो आउटपुट है वो दो हिस्सों में बटा होगा, एक होगा ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स, दूसरा होगा स्टडी स्टेट रिस्पॉन्स। यानी इस टाइम से इस टाइम के बीच में आपका ये कौन सा रिस्पॉन्स है, ये है हमारा ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स। और इस टाइम के बीच जितना भी टाइम होगा उसको हम कहेंगे ट्रांजिएंट टाइम, क्योंकि इस टाइम ड्यूरेशंस में system की आउटपुट लगातार चेंज हो रही है। और इसके बाद आपने देखा कि जो system का आउटपुट रिस्पॉन्स है वो लगभग कांस्टेंट वैल्यू शो करने लगा है। तो जैसे ही आपके system की आउटपुट कांस्टेंट मिलना स्टार्ट हो, यानी आपका system स्टडी स्टेट्स में पहुंच जाए, तो दोस्तों उसको हम कहते हैं स्टडी स्टेट रिस्पॉन्स। तो Settling Time का मतलब ये हुआ, इस जीरो टाइम से इस टाइम तक ये जो टी एस है, यानी ये होगा हमारा Settling Time, यानी इस टाइम के बाद हमारी आउटपुट एक कांस्टेंट वैल्यू पे सेटल हुई है, इसीलिए हम इसको कहते हैं Settling Time। Settling Time का मतलब भी यही होगा, अगर Settling Time आपका बहुत कम हुआ, यानी इसका मतलब जो हमारा ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स है वो बहुत कम टाइम तक होगा, क्योंकि बहुत ही कम टाइम में हमारी वैल्यू सेटल हो जाएगी और हमारा system Steady states में चला जाएगा। इसका मतलब system हमारा उतना ही ज़्यादा फास्ट होगा। और अगर हमारा Settling Time बहुत ज़्यादा हुआ, इसका मतलब system को ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स से Steady स्टेट रिस्पॉन्स में जाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसका मतलब जो आउटपुट है, फाइनल आउटपुट, उसको लेने में हमें और ज़्यादा टाइम लगेगा, यानी system हमारा उतना ही स्लो होगा। तो दोस्तों Settling Time आपका ये बताता है कि आपका जो, अ, आउटपुट रिस्पॉन्स है वो अब Steady स्टेट रिस्पॉन्स में पहुंच चुका है, यानी जो आपकी आउटपुट्स हैं वो अब कांस्टेंट वैल्यूज देना स्टार्ट कर चुकी हैं। इसके बाद है दोस्तों Steady state error. Steady state error को समझने के लिए आप ये देखिए, ये जो आपका actual output graph, output curve है, ये कर्व इस तरीके से जाएगी और as per the ideal definition आपकी जो आउटपुट है वो वन होने चाहिए, बिकॉज प्रीवियस वीडियो में मैंने स्टेप रिस्पॉन्स फाइंड आउट किया था और अगर आप इस इक्वेशन में t equal to infinity put करें यहाँ पे, तो दोस्तों c ऑफ इन्फिनिटी आपका वन बन जाएगा, यानी आपकी वैल्यू एक टाइम के बाद वन को अप्रोच करेगी। बट मैंने बताया कि First Order System हमारा आइडियल system नहीं होता, उसमें कुछ लॉसेज जरूर रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ आपने देखा कि जो Steady स्टेट आउटपुट है वो यहाँ पे आके कांस्टेंट हो जाती है, बट आइडली इस वैल्यू को वन पे होना चाहिए था, बट इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है ये देखिए, ये जो डिफरेंस है इसी को कहते हैं Steady स्टेट एरर। यानी जब आपका system आउटपुट स्टडी स्टेट्स में चला जाए, स्टडी स्टेट्स में जाने के बाद भी अगर वो डिजायर्ड वैल्यूज तक रीच ना करे, तो इन दोनों के बीच जो एक्चुअल डिफरेंस होगा उसको हम Steady स्टेट एरर कहेंगे। Steady स्टेट एरर को ब्लॉक डायग्राम रिप्रेजेंटेशंस में भी कन्वर्ट किया जा सकता है। मान लीजिए दोस्तों ये आपका आर ऑफ एस है, रेफरेंस इनपुट, ये आपका कोई समिंग पॉइंट है और यहाँ पे दोस्तों हमने नेगेटिव फीडबैक दिया। फीड फॉरवर्ड जो पाथ है मान लीजिए वो है हमारा जी ऑफ एस, राइट, और यहाँ से हमें कंट्रोल आउटपुट मिल जाता है सी ऑफ एस। और अगर हम यूनिटी फीडबैक लें तो इसका मतलब फीडबैक सर्किटरीज का ट्रांसफर फंक्शन वन होगा। इस केस में दोस्तों यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, ई ऑफ एस। ये टोपोलॉजी मैंने पहले भी एक्सप्लेन की हुई है दोस्तों। अगर इसका ट्रांसफर फंक्शन वन है इस फीडबैक नेटवर्क का, तो one multiply with C S, तो यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे भी दोस्तों आपका सी ऑफ एस ही होगा। ई ऑफ एस क्या होगा, यहाँ से ई ऑफ एस होगा दोस्तों that would be equal to R of S minus C of S. और अगर इसका मैं इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म लूं तो दोस्तों जो Steady State Error है in terms of time domain लिख सकता हूं, this is R of T minus C of T, right. तो ये बन जाएगा। अब दोस्तों are of T क्या है स्टेप रिस्पॉन्स के लिए, are of T आपका होगा 1, और जो सी ऑफ टी है वो हमने प्रीवियस वीडियो में यहाँ फाइंड आउट किया, आप इसकी वैल्यूज को वहाँ पुट कर दीजिए, 1 minus e raise to power minus T upon capital T, तो ये बन जाएगा 1 minus e raise to power minus T upon capital T. अब दोस्तों 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा और एक्चुअल में ये बन जाएगा आपका e raise to power minus T upon capital T, ये आपका है ई ऑफ टी, राइट। इसका मतलब जो Steady State Error है वो टाइम के अकॉर्डिंग आपका चेंज होता जाएगा। तो अगर मैं इसकी value t equal to infinity put कर दूं तो e raise to power infinity time पे कितना होगा, e raise to power minus infinity होगा। टी को मैं अगर इन्फिनिटी पुट करूंगा, e raise to power minus infinity zero हो जाता है, इसका मतलब इसकी वैल्यू दोस्तों जीरो आएगी। इसका मतलब अगर इस ग्राफ का जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका ये जो स्टडी स्टेट्स है धीरे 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 आपको फाइनल वैल्यूज को अप्रोच करती चली जाएगी और लास्ट में आपका जो एरर है वो जीरो हो जाएगा, राइट। तो दोस्तों अब आप सोचोगे कि Settling Time तो वो था जहां पे आपकी आउटपुट बिल्कुल सेटल हो जाती है, यानी आपकी स्टडी स्टेट्स में चली जाती है। आप एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, Settling Time आपका दो तरीके से डिफाइन किया जाता है। एक होगा आपका प्लस माइनस टू परसेंट, एक होगा आपका प्लस माइनस फाइव परसेंट। यानी अगर इसका जो एक्चुअल डिजायर्ड आउटपुट होनी चाहिए और जो हमारी एक्चुअल आउटपुट अभी मिली है, इन दोनों के, इन दोनों में सिर्फ 2% का डिफरेंस है, या वो पॉजिटिव 2% है या नेगेटिव, तो वो टाइम भी आपका सेटलिंग होता है। या अगर दोस्तों डिजायर्ड आउटपुट और एक्चुअल आउटपुट्स के बीच में प्लस माइनस फाइव परसेंट का भी डिफरेंस रह जाता है, एक ऐसा टाइम आए जब इन दोनों डिजायर्ड आउटपुट और एक्चुअल आउटपुट्स के बीच में इतना डिफरेंस हो, तो उस टाइम को भी हम Settling Time कह सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा important specifications of step responses. आपको step response of first order में ये हमेशा ध्यान रखना है कि t equal to infinity पे आपका Steady State Error 0 होता है। और दोस्तों इसमें अगर आपसे पूछा जाए कि, अ, यहाँ पे t की वैल्यू कुछ भी पुट करा सकता है, यानी किसी भी टाइम पे आपसे वो एरर पूछ सकता है, तो जो Steady State Error है वो बेसिकली आपका step response of first order में टाइम पे डिपेंड करता है, राइट। तो this is the complete detailed studies of step response specifications. Next video में दोस्तों जो First Order System होगा उसका इनपुट में हम रैंप इनपुट रखेंगे, तब उसका output response analysis in detail study करेंगे। Thank you so much for watching this video.